36 गर में सभी रूट पर बसों का संचलन शुरू किया गया है लेकिन बस ओपरेटरों की आच्छूत्री मांगें अभी तक पूरी नहीं हुई है शुरू हुई बसों को बार-बार सेनेटाइज पर चलाया जाएगा साधी सवारियों को सोशल डिस्टेंसिंग के साथ बढ़ाया जाएगा बतादे कि प्रदेश भर के बस ओपरेटरों ने मांगों को लेकर एक दिवस्य धरना दिया था संचलों को जीमान पर परिवन मंत्री ने सितंबर और अक्टूबर महिने का टैक्स मास किया है और किराया व्रद्वी को लेकर भी आश्वासन दिया गया है तर पिर से बसों का संचालन शुरू हो चुका है आज हम पंडरी बस स्टैन में मौझूद है जहां पर बसों की चलने का जो सिल्षन है वो कुछी तर में शुरू होने वाला है हमारे साथ बस के कंड़क्टर मौझूद है उनसे जानना जाएंगे किस तरह की जवस्पा यहां पर की गारी गेरेश की निकला है है सुने सिनेटिएजिंग होके उसके बाद स्वारियों को सोशॉल डिस्टेंसिंग के बीट में जात्रीयों को भुठाया गया है तो हम कुछ जात्रियों से मितारना जाएंगे भाई एक हाँ जारे हैं उसकाल जाना है कासी स्वाइव दिलो के बाद बसे चली है कैसा लग रहा है अभी अच्छा है अभी स्वाइब अच्छा हो गया है बस का जैसे कि यात्रियों से बात करके भी हमें यहीं लगा कि यात्री जहें वो खुश नजर आ रही काफी दिनों के बाद यहां पर बसों का जेख अंचालन है वो शुरू हुआ है हम ड्राइवर से भी बात करने की कोशिश करेंगे कि वो क्या कहना चाहत है यहां पर शुशल डिस्टेंटिंग का भी पाला में अकर आया जाएगा वह साथ ही जो यात्री है उनके लिए थी तमाम ज्यवस्थाएं की गई है बसों को ज्यादा रूट पर रोका नहीं जाएगा सीधे जो यात्री जहां पर जाना जाएंगे वहीं उन्हीं लेकर बस जो है वो जाएगी कैमरा में रेवीं देने नागलका के साथ सुप्रिया पांडे सवराद एक्स्रेश राइपोर्ट तो वहीं फोतित दर्म